गुड मॉर्निंग एवरीवन मैंने आप लोगों से गुडविल के बारे में डिस्कस किया था और इसके टू टाइप्स बताया था कि गुडविल कैसे निकाला जाता है। टू टू टाइप्स में से थ्री नंबर थ्री बचा हुआ था जो कैपिटलाइजेशन मेथड था। तो आज मैं कैपिटलाइजेशन मेथड पे डिस्कस करूँगी। तो तो कैपिटलाइजेशन मेथड का कोई बेसिक फार्मूला नहीं होता है। ये दोनों average profit method and super profit method के हेल्प से बनाया जाता है। तो मैं आप लोगों को इस, इससे रिलेटेड क्वेश्चन ही सॉल्व करके दिखा देती हूँ। क्वेश्चन देखिए, यहाँ है average profit seventy two thousand N R R twelve percent and assets eight lakh liabilities three lakh twenty thousand इसमें गुडविल्स निकालना है। तो मैं पहले यहाँ पे लिखी हूँ goodwill equal to C V minus net asset. ये सी वी सी वी क्या हुआ? सी we capital value. मैंने इसका फॉर्मूला आप लोग को लिखा दिया था, capital value minus net asset. यहाँ कैपिटल वैल्यू इस क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं है, पहले मैं इसे निकालूंगी। मैंने रफ रफ में यहाँ पे बना दिया है। कैपिटलाइजेशन वैल्यू निकालने का फॉर्मूला होता है average profit into hundred by N R R. ये फॉर्मूला मैंने पहले भी आपको लिखा चुका है, आप प्रीवियस प्रीवियस का क्लास में जाकर आप वीडियो देख सकते हो। इसमें एवरेज प्रॉफिट, क्वेश्चन में एवरेज प्रॉफिट दिया हुआ है सेवेंटी टू थाउजेंड, तो मैंने उसी सेवेंटी टू थाउजेंड को यहाँ पे लिखा है, मल्टीपल हंड्रेड बाय ट्वेल्व। इसको सॉल्व करने पे आ, निकल कर आया है सिक्स लाख। इसी सिक्स लाख, ये सिक्स लाख क्या निकला है? कैपिटलाइजेशन वैल्यू। इस कैपिटलाइजेशन वैल्यू को मैंने यहाँ पे पुट किया है। फिर minus net asset, net asset का भी फॉर्मूला होता है। यहाँ सिर्फ एसेट दिया हुआ है एट लाख, इसे मैं नेट एसेट कैसे निकाली हूँ? Net asset equal to eighty thousand, eight lakh जो है, eight lakhs and minus three lakhs twenty thousand, ये हमारा लाइबिलिटीज़ है। तो एसेट में से लाइबिलिटीज़ को माइनस करने से नेट एसेट निकलता है। तो इस net asset four lakh eighty thousand को मैं यहाँ पे पुट की हूँ और दोनों को माइनस करने पे आया है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो ये हमारा गुडविल निकल कर आ गया। तो मैंने गुडविल निकालने के थ्री टाइप्स बताएं और थ्री टाइप्स में से सभी से क्वेश्चन सॉल्व करके आप लोग को बता दी हूँ। आप लोग जाकर वीडियो चेक कर सकते हो। Thank you.